हेलो एवरीवन, तो आज फिर मैं आपके लिए लाई हूँ एक healthy breakfast की रेसिपी mini uttapam. और ये इतना हेल्दी है ना और इतना टेस्टी कि आप सभी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप मखाना, आधा कप पोहा, आधा कप सूजी, आधा कप कर्ड और एक कप के करीब मैंने यहाँ पर पानी यूज़ किया है। तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे। बाद में अगर मुझे लगेगा कि पानी की और ज़रूरत है तो थोड़ा सा और ऐड कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने सॉल्ट ऐड किया है और थोड़ा सा मैंने जिंजर और चिली, ग्रीन चिली ऐड की है। 15 से 20 मिनट्स का रेस्ट देंगे, उसके बाद हम इसे ग्राइंड करेंगे। इसको रखे हुए 15 मिनट्स हो गया है। तो अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। और यहाँ पर अब मैं स्टफिंग तैयार कर रही हूँ। तो मैंने लिया है yellow, red, green capsicum, carrot, sweet corn, coriander. इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने जो बैटर बना के रखा था उसमें हम 1 टीस्पून फूड सॉल्ट ऐड करेंगे। ये इंस्टेंट फर्मेंट करने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो चलिए बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने तवे को ऑयल में ग्रीस कर लिया था, तो इसके ऊपर मैंने बैटर डाल दिया है और आप देख सकते हैं जो स्टफिंग मैंने बनाई थी वो भी इसमें मैंने डाल दी है। मैंने इसमें थोड़ा ब्लैक पेपर और थोड़ा सा ऑरिगेनो भी ऊपर से ऐसे डाल दिया था। आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी था। अगर आप healthy breakfast खाना पसंद करते हैं तो ये बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए, आप इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर मैंने चीज़ यूज़ नहीं किया है, उसकी जगह पे मैंने यहाँ पर पनीर यूज़ किया है। तो यहाँ हमारे mini uttapam बन के तैयार हो गए हैं। तो आज की मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो फॉलो एंड सब्सक्राइब करें फेसबुक, इंस्टा और यूट्यूब पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।